बहगस सिंग की कहाने 13 अप्रिल सन 1919 जलिया वाला बाग हत्या कांड से स्टार्ड हुई कहीं लोगों की जान ली गई, मासूम लोगों को मारा गया हजारों की तादात में बहगस सिंग ने सुन लिया अपने पिताजी से बात करते हुई बगस सिंग उसके दूसरे दिन चले गए जहां हत्या कांड हुआ था बगस सिंग ने उस मिट्टी को हाथ में लेकर अपने सिर पर लगाया और वहीं उन्होंने एक सपत ली अंग्रियजों के खिलाब वो एक जंग रड़ेंगे करते करते उनकी उमर बढ़ती गई और उनका क्रोथ भी बढ़ता गया सोगंध मुझे इस मिटि की मैं देश नहीं मिटने दूगा ये देश नहीं मिटने दूगा ये देश नहीं जुकने दूगा मेरी धरती मुझसे पूछ रही कब मेरा तर्ज चुकाओगे मेरा घंबर मुझसे पूछ रहा कब अपना धर्म निभाओगे मैंने वचन दिया भारत मां को तेरा शेश नहीं जुकने दूगा सोगत मुझे इस मित्ती की मैं देश नहीं मिटने दूगा ये देश नहीं मिटने दूगा जब उनको जेल के अंदर डाला गया उनके साथ बहुत गंदा वेवार किया गया अंग्रेजो की सरकार ने तब उन्होंने एक आवाज उठाई और बोला कानून सब के लिए एक होना चाहिए अंग्रेज सरकार ने उनकी सर्थ मानने से इंकार कर दिया और उन्होंने अपनी जंग राटनी जेल में ही स्टार्ट कर दी उन्होंने कही दिनों तक खाना नहीं खाया भूखे प्यासे बैठे रहे वो और अंग्रेज सरकार ने उनके उपर कोडे चलाने स्टार्ट कर दिये पानी के अंदर देर घंटों तक उनको डूपाया पर पता नहीं वो किस मिट्टी के बने हुए थे अपने अंदुलन पर टिके रहे ए मेरी जमी अफसोस नहीं जो तेरे लिए सादर्द सहे महफूज रहे तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे न रहे हा मेरी जमी में हबूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहे तेरी मिट्टी में मिल जामा गुल बन के मैं खिल जामा इतनी सी है दिल की आरजू तेरी नदियों में बह जामा तेरे खितों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरजू 23 मार्च 1931 उनको फासी की सजा सुने दी गई इंकलाम जिन्दाबाद और वो गड़ी आ गई साथ बच कर 33 सेकंड के उपर उनको फासी दी गई 23 लृंग 23 लृंग 24 लृंग 24 लो झराज गए ऊंडाव 24 लिए खुल 24 लो गव्या सबबसाखते हाँ 24 लो गव्यात 한सा जाड़ाँ 25 मien बवभ quiénrics ॉ वैवडाई